इसमिल्ला इर्वाख माधिर वाहीम अस्सलाम अलेकम दोस्तों इंडियास टेस्टमास्टर की जानिक से आप सब कॉबने चेनल में खुछ वमदीद कहता हूँ दोस्तों आज की वीडियो कर्पोरल का जो पॉस्ट पेपर हमने शुरू किया है पेपर 2015 का पेपर है और उसका पॉट एट है सेवन पॉट्स अलड़ी वो चुके हैं जिन दोस्तों ने वो पॉट्स नहीं देखे तो उन तमाम के लिंक्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पढ़े हैं दोस्तों आप उनको पॉज़र करके बाज कर सकते हैं इसके अलावा ASI का कम्प्लीट पेपर आप अल्रड़ी अप्लोड कर चुका है वो भी मेरे चैनल पर पढ़ा है आप उसको पॉज़र करें तो चलिए शुरू करते हैं आज का पार्ट क्रिस्टन नमबर 40 से 49 क्रिस्टन आल्रड़ी अप्लोड कर चुके हैं क्रिस्टन नमबर 40 से हमारे पास है आज का क्रिस्टन देखें When did Pakistan become member of United Nations UNO जिसको कहते हैं United Nations अर्गनाजेशन दोस्तों ये 1945 को इसका वुज़ूद अमल में आया था और दूसरी जन्ग अजिम जो के 1949 से 1945 तक लड़ी गई थी उसकी तबाकारियों के वज़ा से ये अर्गनाजेशन वुज़ूद में आया था और पाकिस्तान ने इस अर्गनाजेशन को कब जाइन किया था तर्टियत सितंबर 1947 को पाकिस्तान चुके 14 अगस 1947 को उज़ूद में आया था 30 सितंबर 1947 को पाकिस्तान ने इस अर्गनाजेशन को जाइन किया था दोस्तों यू भी बताता चलों कि युनाइटिड नेशन अर्गनाजेशन के टॉटल मिम्बर्स की तादाद 190 में है दुनिया में टॉटल 195 ममालिक हैं ये भी याज रखने की बात है और उसमें 193 कंट्रीज जो है वो युनाइटिड नेशन के मिम्बर कंट्रीज हैं और दो कंट्रीज ऐसे हैं जो कि इसके मिम्बर्स नहीं हैं वो दो ममालिक युनाइटिड नेशन अर्गनाजेशन के अब्जरवर है आजकर क्रिस्टन इसी पर आते हैं कि United Nations Organization के Observer ममालिक की तादाद कितनी है तो वो दो है उन्हों ममालिक के नाम आप होँद डून ले क्रिस्टन नमबर 41 देखें दोस्तों क्रिस्टन नमबर 41 Which country opposed Pakistan's membership in United Nations जब Pakistan United Nations का member बनने जा रहा था तो किस country ने इसके खिलाफ वोड दिया था And that was Afghanistan दोस्तों हमारा परोसी मुलक अफगानिस्तान ने इसकी मुखालिफत की ती Question number 42 देखे Question number 42 The scientist who was discovered that the earth revolves around the sun was उस सैंदान का नाम क्या है जो ये डिसकोड किया था के जमीन सूरज के गिर गुमती है तो उसका नाम था Nicholas COP COPरिंकस COPरिंकस इस सरक उसका नाम था दोस्तों Question number 43 देखे Question number 43 ये repeated question है बार बार आ रहा है या तो ऐसे होता है कि Alexander Plemming ने क्या चीज़ दर्याब की थी तो उसमें पिंसलीन दर्याब की थी या ऐसा क्विशन होता है कि पिंसलीन was discovered by तो दोनों तरीकों से आप याद रहें पिंसलीन क्विशन नमर 44 जाए के जाए आप क्विशन नमर 44 which instrument is used to measure pressure pressure के measure करने के लिए पिंसलीन के लिए क्विशन के लिए कौन सा आला इस्तिमाल होता है मैनो मीटर इस तरह कोई क्विशन आते रहते हैं कि कोई न कोई जितने भी instrument जो पिंसलीन के हैं उनको आप याद रहें similarly क्विशन नमर 45 देखें पिंसलीन की पिंसलीन की पिंसलीन के लिए क्विशन नमर 47 क्विशन नमर 47 देखें ओल नेम आप इराग इराग का पुराना नाम क्या है दोस्तों इराग का पुराना नाम है मेसोपोटेमिया मेसोपोटेमिया क्विशन नमर 48 देखें क्विशन नमर 48 क्विशन नमर 48 ते हमारे पास है blood is red due to homoglobin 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 की वज़ा से यह हून का red color है इस वज़ा से question number 49 को देंके दोस्तों question number 49 median trench is situated near median trench this is the deepest point in the word यह भी याद है दोस्तों median trench is the deepest point in the world and it is situated near the western north pacific this is answer question number 50 को जर देंके question number 50 headquarter of SARC SARC stands for South Asian Association for Regional Corporation इसका headquarter कहां पर है इसे बेले SARC का वजूद 8 दिसंबर 1985 को डाका बंगला देश में आया था इसके total members countries की तादाद 8 है और इसके observer countries की तादाद भी है इसका headquarter जो है यह कटमंडू निपॉल में है कटमंडू निपॉल का दरो खिलापा और the largest city of निपॉल तो यहां पर इसका our option है कटमंडू क्रेशन नबर 51 जरह देखें क्रेशन नबर 51 maximum wool producing country is ज्यादा से ज्यादा wool कहां अप्लाज़ा होता है दोस्तों इन आस्ट्रेलिया इस का हम सरें आस्ट्रेलिया क्रेशन नमबर 52 जरह देखें क्रेशन नमबर 52 Official Religion of Japan is जपान में दो बड़े बड़े religion है बोनी शिन्टू शिन्टूसम भी उसको कहते है या शिन्टू and the other is बोदिश बोदिजम इसको शिन्टूसम कह सकते हैं आप इस ता लेकिन अगर इन दोनों का मौजिना किया जाएं तो बड़े बड़े नमबर पर यह आएगा दोस्तों याद रखें इसमें और बहुत सारे तक्रीबन तीन चार इलिमन सिस्टेमाल होते हैं लेकिन आप्शन में जो दिये गये थी उसमें यूरीनियम का यूरीनियम इस दा अंसर पिचर नमबर पिप्टी पॉर देखे पिचर नमबर पिप्टी पॉर हाव मिनी रुको आखरे पारा में कितने रुको हैं टोटल तो देट इस 30 सिमिलर ली क्रिशन नमबर फिप्टी पाइफ को ज़रा देखे क्रिशन नमबर बद को देखे विच इस लिस कॉंड़क्टर तो यह तो यह तो यह तो यह जी क्रिश्चन है वुड इस लिस कोनदक्टर क्रिशन नमबर 56 ते की क्रिशन नमबर 56 नियगरा पाल यह अफशार है लाइज बीट्विन लाइज बीट्विन USA एन क्रिना USA एन क्रिशन नमबर 57 पैसे नमबर 57 57 पैसेley नमबर फिटी सेवान हाँ which is largest country of world by area area के लिए से सबसे बड़ा मुल्क दुनिया का रशिया है population के लिए से चाइना है area के लिए से दुनिया का सबसे बड़ा मुसल्मान मुर्ग तॉर्यकिस्तान I think है और अबादी के लिए से सबसे बड़ा मुल्क इस्लामी मुल्क वो एंडुनेशिया है क्रिश्चन नमबर 58 को देखे क्रिश्चन नमबर 58 Holy Prophet सल्लेलाहु आलेहिव आलेहिव आपॉइंटिड अपॉइंटिड का स्की लंग अड़त लेगा गया है इसको जरा सही करें अपॉइंटिड गोवर्नर अफ यमन फार कलेक्शन जकात किसको मुकरर क्या था हजरत माज बीनि जबल को दोस्तो क्रिश्चन नमबर 59 जरा देखे क्रिश्चन नमबर 59 विच इंटर्नेशनल इंवर्मेंटल रश्चर ग्रूप वास पॉंड़ इंटीन सेवन्टी ववन 1971 में ग्रीन पीस का उद्यूद आमज में आया था and similarly क्रिश्चन नमबर 60 आफिरी क्रिश्चन इस विडियो का वट इस दे कैपिटल आप माराको माराको के कैपिटल का नाम है अरपा तो यह थी दोस्तों आँच की वीडियो बाकी 40 वीडियो में अप्लोट कर लूँगा जिन दोस्तों को वीडियो पसंद आई समझ गया है तो फ्लीस चेनल को भी सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के साथ साथ वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी करें तेंक्यो फ़ार वांचिंग